Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ मैंगो एगलेस केक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे मैंने कढ़ाई में बनाया है। केक में gel Effect कैसे दिया जाता है और इसके साथ साथ केक Icing के बहुत सारे टिप्स भी शेयर करूँगी। इसके लिए इसका पूरा वीडियो देखिए। अगर आज का बनाया हुआ केक आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। चलिए फिर आज mango cake बनाते हैं। केक का Sponge बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई को 10 मिनट के लिए फ्री हीट करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी नमक को इस तरह कढ़ाई में फैला दिया है। उसके ऊपर इस तरह स्टील की रॉड रख दे और ढक्कन रख के इसे हाई टू मीडियम फ्लेम पे फ्री हीट कर लेना है। अब एक बोल में 120 ml दूध लेंगे। दूध रूम टेम्परेचर का होना चाहिए। अब इसमें 1 टीएसपी विनेगर डालेंगे। दूध में विनेगर को मिलाने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रख देना है ताकि इसका मट्ठा बन जाए। अब इसे मैंने एक बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें 15 ml oil डालेंगे। ये Refined ऑयल है। आप चाहे तो मेल्टेड बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन सबको अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये आपस में अच्छे से घुल जाए। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसके ऊपर एक जालीदार बर्तन रखेंगे। इसमें सारे ड्राई इंग्रेडिएंट को छान के डालेंगे। एक कप मैदा लिया है, ये हंड्रेड ग्राम है। फिफ्टी ग्राम शुगर लिया है, ये पिसा हुआ शुगर है। One T B S P milk powder लिया है, one T S P baking powder, half T S P baking soda लिया है और वन पिंच नमक लेना है और फिर इसे इस तरह से अच्छे से छान लेना है। ऐसा करने से सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाती हैं और जो इसमें गुठलियाँ होंगी वो निकल जाती हैं। अब इन्हें स्पैचुला से कट और फोल्ड करते हुए इस तरह मिक्स कर लेना है। यहाँ पे मैं हाफ़ के जी का केक बना रही हूँ। अगर आपको बैटर थोड़ा टाइट लगे तो एक दो चम्मच दूध और डाल लें। अब इसमें तीन से चार ड्रॉप Mango emulsion डालेंगे। इससे कलर और फ्लेवर दोनों अच्छा आता है। अगर आपके पास नहीं है तो दो ड्रॉप Yellow colour और इसके साथ साथ दो या तीन ड्रॉप मैंगो एसेंस डाल लें। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी पोरिंग होनी चाहिए। केक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार इंच का केक टिन लिया है। इसमें सबसे पहले ऑयल ग्रीस करेंगे इस तरह से। अब इसमें एक चम्मच मैदा डालेंगे और उसे चारों तरफ इस तरह से फैला लेना है। ऐसा करने से Sponge केक मोल्ड से आसानी से निकल जाता है और जो एक्स्ट्रा मैदा है उसे निकाल लें। अब इसमें केक का बैटर ट्रांसफ़र कर लेंगे और चार से पाँच बार इसे इस तरह से टैपिंग कर लेंगे। अब गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और इसे 30 या 35 मिनट के लिए ढक्कन रख के बेक करेंगे।
पैंतीस मिनट हो चुके हैं, Sponge अच्छे से डबल हो चुका है। अब इसे टूथपिक से इस तरह से चेक करेंगे। अगर टूथपिक क्लीन ना निकले तो इसे पाँच मिनट के लिए ढक के और बेक कर लें। ये बेक हो चुका है, अब इसे निकाल के ठंडा कर लेंगे। केक की Icing के लिए मैंने यहाँ पे 120 twenty ml chilled whip cream लिया है। अब इसे इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करेंगे। इसे हमें बीच बीच में रोक के तब तक बीट करना है जब तक इसमें हार्ड पिक्स ना आ जाएं। क्रीम Icing के लिए रेडी है। इसमें मैंने दो ड्रॉप मैंगो एसेंस डाला था। अभी मुझे क्रीम का कोई कलर चेंज नहीं करना है, इसलिए मैंने इसमें इमल्सन नहीं डाला है। अब Sponge भी ठंडा हो चुका है। ये देखिए, ये कितना सॉफ्ट और फ्लफ़ी बना है और ये ऊपर से हार्ड भी नहीं है। अब इसे कट करेंगे। Sponge को पूरी तरह ठंडा होने के बाद ही इसकी Icing करनी चाहिए। इसे तीन पार्ट में डिवाइड करना है। केक अगर परफेक्ट बेक हो तो उसके क्रम्बल्स भी ज़्यादा नहीं निकलते हैं। अब ये तीन भाग में कट हो चुके हैं। टर्न टेबल के ऊपर एक टर्किश टॉवल या कोई भी कपड़ा रख लें। इससे केक Icing करते समय ये स्लिप नहीं होता है। और इस तरह केक बेस के ऊपर क्रीम लगा लें और इसके बाद ही Sponge रखें। इससे Sponge इधर उधर फिसलता नहीं है। अब इसके ऊपर शुगर सिरप चारों तरफ फैलाना है। शुगर सिरप लगाने से केक खाते समय ड्राई नहीं लगता है। और इसके बाद इसके ऊपर क्रीम की कोटिंग करनी है। पैलेट नाइफ को इस तरह सीधा रखना है और टर्न टेबल को घुमाते हुए जाना है। इससे क्रीम इवनली लग जाती है। क्रीम लग जाने के बाद इसमें एक चम्मच mango crush डालेंगे और पैलेट से इसे इस तरह फैला लेना है ताकि क्रश चारों तरफ अच्छे से लग जाए। अब इसके ऊपर दूसरा हिस्सा रखेंगे Sponge का और शुगर सिरप लगाते हुए इसके ऊपर भी क्रीम की कोटिंग कर लेनी है। ऊपर से क्रीम लगाने के बाद साइड के Sponge को भी क्रीम से अच्छे से कवर कर लें और इसी तरह इसके ऊपर भी एक चम्मच mango crush डाल के उसे भी स्प्रेड कर लें। अब केक Sponge का तीसरा पार्ट रखेंगे और इसे भी क्रीम से अच्छे से कोट कर लेना है। अब केक के साइड से भी क्रीम को अच्छे से लगा लेनी है, पर याद रहे इसकी ज़्यादा मोटी लेयर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि क्रीम की ये फर्स्ट कोटिंग है, इसलिए ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए। अब इसे पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये थोड़ी सेट हो जाए। अब इसके ऊपर क्रीम का फाइनल टच देंगे। इसी तरह से पैलेट से इस पर क्रीम लगाते हुए इसे कवर कर लेना है। अब केक को इस तरह स्मूथर से स्मूथ कर लेना है ताकि केक पे अच्छा सा राउंड शेप आ जाए। अब पैलेट से इसके ऊपर जो एक्स्ट्रा क्रीम है उसे निकालते हुए इसके एजेस को शार्प कर लेना है और इसके बाद इसे 10 मिनट के लिए फिर से फ्रिज में रख देना है। केक के ऊपर जेल या Glaze Effect देने के लिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच Neutral gel लिया है। ये जेल काफ़ी थिक है, इसलिए इसमें मैं दो चम्मच पानी डालूंगी ताकि इसकी कंसिस्टेंसी पोरिंग हो जाए। अब इसमें दो ड्रॉप ऑरेंज जेल कलर डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेना है। केक के ऊपर जो भी कलर का gel Effect देना है आप वो कलर मिक्स कर सकते हैं। अब जेल को इस तरह केक के बीच में पोर कर देना है।
अब पैलेट नाइफ से इस तरह टर्न टेबल को घुमाते हुए जेल से केक को कवर कर लेंगे। अब इसके साइड को भी जेल से कवर कर लेना है। अब इसके बाद इसके बेस को भी क्लीन कर लेंगे। एक चम्मच Neutral gel में मैंने एक ड्रॉप चॉकलेट ब्राउन कलर डाल दिया था और उसे अच्छे से मिक्स करने के बाद पाइपिंग बैग में भर लिया है और पाइपिंग बैग में एक छोटा सा कट लगा लेना है और फिर इससे केक के ऊपर इस तरह डिज़ाइन करते जाएँगे। अब इसके ऊपर टूथपिक से इस तरह डिज़ाइन करेंगे। टूथपिक को ज़्यादा ज़ोर से प्रेस नहीं करना है। अगर ज़्यादा ज़ोर से प्रेस करते हुए घुमाया तो क्रीम ऊपर दिखने लग जाएगी। ये देखिए, इस तरह से इस पर डिज़ाइन बना लेना है। अब बचे हुए क्रीम में एक ड्रॉप Mango emulsion डालेंगे और क्रीम में इसे अच्छे से मिक्स करना है। रोज़ बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आर एलेवन नोज़ल लिया है। अब इसे पाइपिंग बैग में भर के आगे से कट लगाएँगे और पाइपिंग बैग में ही एक साइड से ऑरेंज जेल कलर डालेंगे। ये देखिए, कलर को एक साइड में इस तरह से डालना है। इस तरह से रोज़ बनने के बाद ये बहुत ही सुंदर दिखता है। अब पाइपिंग बैग में क्रीम भर देनी है। रोज़ बनाने के लिए मैंने रोज़ टूल्स लिया है। अब नोज़ल को इस तरह रखना है कि इसका कर्व वाला भाग नीचे और सीधा भाग ऊपर की तरफ़ आए और इस तरह से इसे राउंड घुमाना है। रोज़ बनाते समय सबसे पहले रोज़ का बेस बनाते हैं। ये देखिए, इस तरह से अब इसके पेटल्स बनाएँगे। इसे इस तरह से उल्टा सी बनाना है। हमें नोजल वाले हाथ को नहीं घुमाना है, जिसमें हमने रोज़ टूल्स पकड़ा है, उसे हल्का हल्का घुमाते जाएँगे। और एक पेटल्स बनाने के बाद उसके थोड़ा आगे से दूसरा पेटल्स स्टार्ट करना है। ये देखिए इस तरह से। अगर रोज़ बड़ा चाहिए तो नोज़ल के हाथ को थोड़ा बाहर की तरफ़ घुमा ले। मैं एक बार फिर से आपको रोज़ बना के दिखा देती हूँ। ये देखिए, सबसे पहले रोज़ का बेस, फिर इसका बीच का पार्ट और फिर पेटल्स बनाते हुए जाना है। इस तरह छोटा या बड़ा आपको जैसा रोज़ चाहिए आप बना सकते हैं। रोज़ तैयार है। इसे रखने के लिए सबसे पहले केक के ऊपर इसका बेस बनाएँगे ताकि केक के ऊपर से रोज़ फिसले नहीं। अब इस रोज़ को सीजर या फोक से इस तरह से केक के ऊपर रख देना है। पाइपिंग बैग में मैंने क्रीम को भर लिया था और उस पर एक छोटा सा कट लगा के क्रीम से इस तरह डिज़ाइन बना लेंगे। लीफ बनाने के लिए क्रीम में ग्रीन कलर को मिक्स कर लिया था और उसे पाइपिंग बैग में भर लिया है। अब इस पर इस तरह से क्रॉस में कट लगाएँगे और इससे आप फ्लावर के साइड में लीफ बनाएँगे। ये देखिए इस तरह से केक की Icing हो चुकी है। अगर आपको आज का बनाया हुआ वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें।